हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो आज हम क्लास नाइन्थ की NCERT SCIENCE CLASS-9/CHAPTER-5 का अगला पार्ट देखने वाले हैं। हमने जो है पिछले पार्ट में विभिन्न प्रकार के कोशिकांगों के बारे में अध्ययन किया था और आज हम कुछ बचे हुए कोशिकांगों का अध्ययन करेंगे, जैसे कि MITOCHONDRIA के बारे में देखेंगे, plastid के बारे में देखेंगे, ठीक है, सेंट्रियोल के बारे में देखेंगे। तो इनके बारे में हम डिटेल वे में स्टडी करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम MITOCHONDRIA के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, इसके बाद बाद जो है हम इसके चित्र के माध्यम से इसको समझने का प्रयास करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको पिछले पार्ट में बताया था कि MITOCHONDRIA को जो है power house of the cell कहा जाता है, यानी कि MITOCHONDRIA जो है कोशिका का क्या है, बिजली घर है। जिस प्रकार बिजली घर में चली जाती है तो कोई काम नहीं हो पाता, उसी प्रकार बिना MITOCHONDRIA के भी जो है शरीर का काम नहीं हो सकता, कोशिका का काम नहीं हो सकता, ठीक है। तो MITOCHONDRIA जो है किससे बना होता है, दोहरी झिल्ली से बनी होती है। तो बाहरी झिल्ली जो होती है ना छिद्रित होती है, ठीक है, और भीतरी झिल्ली बहुत अधिक वलित होती है। और ये जो वलय है ना एटीपी बनाने वाली रासायनिक क्रियाओं के क्षेत्रों को बड़ा बनाती है और जीवन के लिए आवश्यक विभिन्न रासायनिक क्रियाओं को करने के लिए जो है MITOCHONDRIA एटीपी, एटीपी यानी कि एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में ऊर्जा प्रदान करते हैं। एटीपी जो है कोशिका की ऊर्जा है। क्या है एटीपी? कोशिका की ऊर्जा है। और शरीर जो है ना नए रासायनिक यौगिकों को बनाने और यांत्रिक कार्य करने के लिए एटीपी में संचित ऊर्जा का उपयोग करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। MITOCHONDRIA जो है ना बहुत अद्भुत अंगक है। क्यों? क्योंकि इनमें जो है उसका अपना डीएनए और राइबोसोम होता है और इसलिए MITOCHONDRIA जो है ना अपना कुछ प्रोटीन स्वयं बनाते हैं। अब आइए चित्र के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। तो ये है आप सबके सामने MITOCHONDRIA का स्ट्रक्चर। तो देखिए पहले इसके पार्टीशन देख लीजिए, पार्ट क्या-क्या है। देखिए ये जो है MITOCHONDRIA है डबल लेयर, ठीक है, ये इसकी आंतरिक झिल्ली है। थोड़ा मैं सा मैं दूसरे कलर से आपको दिखाने का प्रयास करूं तो ये जो है ये क्या है, जो है बाहरी झिल्ली, और ये जो है आंतरिक झिल्ली। अब इसमें जो ये राउंड राउंड दिख रहे हैं ये है क्या, डीएनए। क्रिस्टी जो होती है ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर देखिए गया हुआ है ना, तो ये जो है इसे जो है क्रिस्टी कहा जाता है। इसमें राइबोसोम भी होते हैं और इसमें जो द्रव्य भरा होता है उसे कहते हैं मैट्रिक्स। क्या कहते हैं? मैट्रिक्स। और इसमें जो है एटीपी सिंथेज होता है। देखिए जीवाणु और नील हरित शैवाल यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी को छोड़कर ना शेष सभी सजीव पादप और जंतु कोशिका के जो कोशिका द्रव्य है ना इसमें अनियमित रूप से बिखरे हुए दोहरी झिल्ली के जो है MITOCHONDRIA पाए जाते हैं। ध्यान रखेंगे किसमें किसमें नहीं पाए जाते, तो जीवाणु और ब्लू ग्रीन एल्गा, ठीक है, यानी कि नील हरित शैवाल।
देखिए, MITOCHONDRIA जो है ना, कोशिका के कोशिका द्रव्य में उपस्थित दोहरी झिल्ली से घिरा हुआ होता है। और MITOCHONDRIA के भीतर आप ये देख पा रहे होंगे, MITOCHONDRIA के भीतर जो है आनुवंशिक पदार्थ के रूप में क्या है, डीएनए होता है, जो कि एक बहुत आश्चर्य और खोज का विषय है। अब देखिए, MITOCHONDRIA में जो है उपस्थित डीएनए की रचना और आकार जो है जीवाणुओं के डीएनए के समान है। अब इससे अनुमान ये लगाया जाता है कि लाखों वर्ष पहले शायद कोई जीवाणु मानव की किसी कोशिका में प्रवेश कर गया होगा। ठीक है, ये चीज़ है। तो MITOCHONDRIA के डीएनए और कोशिकाओं के केंद्रक में ना जो विद्यमान डीएनए में जो है लगभग लगभग 35 से 37 जीन एक समान होते हैं। और अपने डीएनए की वजह से ना MITOCHONDRIA जो है कोशिका के भीतर आवश्यकता पड़ने पर ना अपनी संख्या स्वयं बढ़ा सकते हैं, इनमें ये शक्ति होती है। ठीक है, संतानों की कोशिकाओं में पाया जाने वाला जो MITOCHONDRIA होता है उन्हें अपनी माता से प्राप्त होता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब देखिए, श्वसन की क्रिया में जो है प्रत्येक जीवित कोशिका के कोशिका द्रव्य और MITOCHONDRIA में संपन्न होते हैं। ठीक है, तो श्वसन से संबंधित जो प्रारंभिक क्रियाएं होती है ना वो साइटोप्लाज्म में होती हैं, और बाकी सारी जो शेष क्रियाएं होती हैं वो किसमें होती हैं, MITOCHONDRIA में। क्यों? क्योंकि जो है क्रिया के अंतिम चरण में ही अधिकांश ऊर्जा उत्पन्न होती है और इसीलिए MITOCHONDRIA को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, देखिए MITOCHONDRIA द्वारा ना क्या हुआ कि मानव इतिहास का अध्ययन और खोज भी किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि उनमें पुराने गुणसूत्र उपलब्ध हैं। अब शोधकर्ता वैज्ञानिकों ने पहली बार कोशिका के इस ऊर्जा प्रदान करने वाले घटक को ना एक कोशिका से दूसरी कोशिका में स्थानांतरित करने में सफलता प्राप्त की है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। I hope आपको MITOCHONDRIA के बारे में पता चल गया होगा। ठीक है, तो संग्रहित ऊर्जा जो है किसके, किस रूप में फॉर्म होती है, एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म क्या है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो शरीर की आवश्यकता अनुसार जिस भाग में ऊर्जा की आवश्यकता होगी वहां अधिक मात्रा में MITOCHONDRIA पाए जाते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, तो हमारा अगला सेल ऑर्गेनेल है plastid. ठीक है, plastid को जो है हिंदी में कहते हैं लवक। तो plastid जो है ना केवल पादप कोशिकाओं में पाया जाता है। ठीक है, स्थित होता है, यानी कि एक क्वेश्चन रेडी हो गया कि plastid कहाँ पाया जाता है, पादप कोशिकाओं में पाया जाता है। plastid जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है क्रोमोप्लास्ट जिसे कि रंगीन plastid कहते हैं, और दूसरा होता है ल्यूकोप्लास्ट यानी कि श्वेत या रंगहीन plastid. अब जिस क्रोमोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक होता है उसे क्लोरोप्लास्ट कहते हैं। ध्यान रखेंगे, जिस क्रोमोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक होता है उसे क्लोरोप्लास्ट कहते हैं। और पौधों में क्लोरोप्लास्ट जो है ना प्रकाश संश्लेषण के लिए बहुत आवश्यक है। क्लोरोप्लास्ट में जो क्लोरोफिल है इसके अतिरिक्त विभिन्न पीले अथवा नारंगी वर्णक भी होते हैं।
ल्यूकोप्लास्ट की अगर मैं बात करूं तो प्राथमिक रूप से अंगक है ये, जिसमें स्टार्च, तेल, प्रोटीन जैसे पदार्थ जो है वो संचित रहते हैं। अब देखिए क्लोरोप्लास्ट की ना भीतरी रचना में बहुत सी झिल्लियों वाली परतें पाई जाती है। अभी मैं आपको चित्र भी दिखाऊंगी, परेशान मत होइए, पहले हम इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो विभिन्न परतें पाई जाती हैं जो किसमें स्थित रहती हैं, स्ट्रोमा में स्थित रहती हैं। जिस प्रकार MITOCHONDRIA में भरे हुए तरल पदार्थ को मैट्रिक्स कहते हैं, उसी प्रकार plastid में भरे हुए तरल पदार्थ को स्ट्रोमा कहते हैं। तो plastid बाह्य रचना में जो है MITOCHONDRIA की तरह ही होते हैं और MITOCHONDRIA की तरह plastid में भी अपना डीएनए और राइबोसोम होता है। अब आइए फिगर देखते हैं इसका। अब आपके सामने शो हो रहा है, ये है plastid का चित्र। आइए अब थोड़ा सा बात करते हैं। देखिए ये जो है ये है इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। जो सेकंड नंबर का है ये है इंटर मेम्ब्रेन, ठीक है। और ये जो थर्ड नंबर वाला है ना ये है आउटर मेम्ब्रेन। चौथे नंबर का जो है ये, ये जो इसमें जो है तरल पदार्थ भरा हुआ होता है उसे कहते हैं स्ट्रोमा। पांचवें नंबर पर ये जो सिक्के जैसे आकृति दिख रही है ये है थाइलाकोइड। क्या है? थाइलेकोइड। और छठे नंबर की जो रचना दिख रही है ये है लैमेला। देखिए इसकी खोज जो है किसने की है? हिकेल ने। किसके की है? किसने की है? हिकेल ने। और पादप कोशिकाओं के ना कोशिका द्रव्य में पाए जाने वाले गोल या अंडाकार ये रचना है। जैसे कि आप इसकी रचना देख पा रहे होंगे कि अंडाकार है तो इसकी अंडाकार रचना होती है। अब इनमें जो है पादपों के लिए महत्वपूर्ण रसायनों का निर्माण होता है। क्लोरोप्लास्ट नामक जो है हरे रंग के लवक जीव जगत की सबसे महत्वपूर्ण जैव रासायनिक क्रिया यानी कि प्रकाश संश्लेषण होती है इसी की उपस्थिति में, ठीक है। हरे रंग को छोड़कर ना अन्य रंगों वाले लवकों को क्या कहा जाता है? क्रोमोप्लास्ट। और इनसे ही फूलों और फलों के रंग होते हैं, ठीक है। और रंगहीन लवकों को क्या कहा जाता है? ल्यूकोप्लास्ट, जिनका मुख्य कार्य क्या होता है? भोजन स्टोरेज में यानी कि फूड स्टोरेज में मदद करना, ठीक है। आकृति तो हमने इसकी देखी ली जो पूरे कोशिका द्रव्य में फैले रहते हैं, ठीक है। ये चीज़ दो दो परत होती है इसकी, इसके बारे में हमने देख ही लिया है। I hope आपको जो है plastid के बारे में सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये सिक्के के समान जो संरचना दिख रही है ये क्या है? ये है थाइलेकॉइड। तो अब आइए बात करते हैं रसधानियाँ यानी कि सेंट्रियोल के बारे में। रसधानियाँ जो होती हैं ठोस और तरल पदार्थों की संग्राहक थैलियाँ हैं। जंतु कोशिकाओं में रसधानियाँ होती हैं जो वो छोटी होती है, जबकि पादप कोशिकाओं में रसधियाँ रसधानियाँ जो होती है ना बहुत बड़ी होती हैं। और कुछ पौधों की कोशिकाओं की ना केंद्रीय रसधानी की माप कोशिका के आयतन का 50 से 90 प्रतिशत तक होती है। अब ये देखिए इतनी बड़ी होती है। अभी मैं आपको पादप कोशिका में दिखाऊंगी भी कि कितनी बड़ी होती है।
तो क्या होता है ना कि पादप कोशिकाओं की रसधानियों में कोशिका द्रव्य भरा होता है और ये जो है ना कोशिकाओं को स्फीति और कठोरता प्रदान करती है, यानी कि पौधों के लिए आवश्यक बहुत से पदार्थ जो है राजधानी में स्थित होते हैं। ये एमिनो अम्ल, शर्करा, विभिन्न कार्बनिक अम्ल, कुछ प्रोटीन है, ठीक है। और एक कोशिकीय जीवों जैसे कि अमीबा देख लीजिए, इसकी जो है खाद्य रसधानी में इनके द्वारा उपभोग में लाए गए खाद्य पदार्थ होते हैं। और कुछ एक कोशीय जीवों में ना विशिष्ट रसधानियों के अतिरिक्त जो है जल और कुछ अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो ये आप देख पा रहे होंगे, ये पादप कोशिका है और इसमें जो ये बड़ा सा बंडल लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, ये है सेंट्रियोल यानी कि रसधानी। देखिए कितना बड़ा है, ठीक है। कोशिका का 50 से लेके 90% पोर्शन तक ये बड़ा हो सकता है, है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखना है आपको। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको भी हम समझने का प्रयास करते हैं। पहला क्वेश्चन है, क्या आप ऐसे दो अंगकों का नाम बता सकते हैं जिनमें अपना आनुवंशिक पदार्थ होता है? तो अभी अभी हमने देखा क्या क्या है, MITOCHONDRIA और plastid, इन दोनों में जो है इनके अपने आनुवंशिक पदार्थ डीएनए होते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी कोशिका का संगठन किसी भौतिक अथवा रासायनिक प्रभाव के कारण नष्ट हो जाता है तो क्या होगा? क्या होगा? सोचिए सोचिए। यदि किसी कोशिका का संगठन किसी भौतिक या फिर रासायनिक प्रभाव के कारण नष्ट हो जाता है तो क्या होता है? कोशिका श्वसन, व्यर्थ पदार्थों को साफ करना, नए प्रोटीन बनाना, पोषण प्राप्त करना, इन सब कार्यों को करने में असमर्थ हो जाता है। यानी कि यानी कि कोशिका जो होती है वो क्या हो जाती है? मृत हो जाती है। और इसे कौन पाचित करता है? मैंने आपको बताया था कि कोशिकाओं का पाचन कौन कर देता है जब उन्हें सेल नहीं मिलती है तो, तो लाइसोसोम, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये है कि लाइसोसोम को आत्मघाती थैली क्यों कहते हैं? क्यों कहते हैं भाई? मैंने आपको बताया है। देखिए, जब कोशिका जो होती है ना क्षतिग्रस्त या मृत हो जाती है, मर जाती है, तो लाइसोसोम फट जाते हैं और एंजाइम अपनी ही कोशिका को पाचित कर देते हैं, ठीक है, डाइजेस्ट कर लेते हैं, और इसलिए ना लाइसोसोम को कोशिका का आत्मघाती थैला कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कोशिका के अंदर प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है? मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से बताया है जब मैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में बता रही थी। तो प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है? राइबोसोम में। कहाँ होता है? राइबोसोम में। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, प्रत्येक कोशिका की अपनी संरचना होती है जिसके द्वारा वे विशिष्ट कार्य जैसे कि श्वसन, पोषण, अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन, नई प्रोटीन बनाने में सहायता करते हैं। और ऐसा उनकी झिल्ली और उनके अंगकों की विशिष्ट संरचना के कारण संभव हो पाता है। यानी कि कोशिका जो होती है ना, सजीवों की एक मूलभूत संरचनात्मक इकाई है और यह जो है जीवन की एक मूलभूत क्रियात्मक इकाई भी है।
अच्छा, ये तो हुई सेल ऑर्गेनल की बात। अब हम बात करते हैं कोशिका विभाजन के बारे में। देखिए, जीवधारों में वृद्धि होगी तो नई कोशिकाएं तो बनेंगी ही, ठीक है। जीवधारियों में वृद्धि हेतु नई कोशिकाएं बनती है, जिससे पुरानी, मृत और क्षतिग्रस्त कोशिकाओं का क्या होता है, प्रतिस्थापन और प्रजनन हेतु युग्मक बनते हैं, ठीक है। और नई कोशिका के बनने की प्रक्रिया को ना कोशिका विभाजन कहते हैं। सूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन जो है वो दुख दो मुख्य प्रकार के कोशिका विभाजन की प्रक्रिया है। और कोशिका विभाजन की प्रक्रिया जो है ना, जिसमें अधिकतर कोशिकाएं वृद्धि हेतु विभाजित होती हैं, उसे जो है सूत्री विभाजन कहा जाता है। अब ये आपके सामने जो है चित्र शो हो रहा है, ये है समसूत्री विभाजन का उदाहरण, यानी कि अपने समान संतति कोशिकाएं उत्पन्न करना, ठीक है। ये मातृ कोशिकाएं हैं, ये गुणसूत्र हैं, और यहाँ भी देखिए संतति कोशिकाएं भी उसी प्रकार जो है गुणसूत्र बना बना रही हैं। देखिए सम सूत्री विभाजन का, और इस प्रक्रिया में जो है प्रत्येक कोशिका अपने मातृ कोशिका भी कह सकते हैं, यानी कि सेम एज डॉटर सेल जो होती है अपनी मातृ कोशिका के जो है समान होती है और विभाजित होकर दो समरूप संतति कोशिकाएं बनाती हैं। तो ये जो संतति कोशिकाओं में यानी कि डॉटर सेल्स में गुणसूत्रों की संख्या मातृ कोशिका के समान होती है, ठीक है। और ये जो है ना जीवों में वृद्धि और ऊतकों की मरम्मत में सहायता करती है। जंतुओं और पौधों के प्रजनन अंगों और ऊतकों की विशेष जो है कोशिकाएं विभाजित होकर क्या बनाती हैं, युग्मक बनाती हैं, जो कि निषेचन के बाद यानी कि फर्टिलाइजेशन के बाद जो है संतति निर्माण करती है, डॉटर सेल का निर्माण करती है। और यह जो है एक अलग प्रकार का विभाजन है, जिसे क्या कहते हैं, अर्धसूत्रण कहते हैं, यानी कि क्रमशः दो विभाजन होते हैं इसमें। और जब कोशिका अर्धसूत्रण द्वारा विभाजन होती है ना, तो इससे जो है दो की जगह चार नई कोशिकाएं बनती हैं, यानी कि नई कोशिकाओं में मातृ कोशिकाओं की तुलना में गुणसूत्रों की संख्या कितनी हो जाती है, आधी हो जाती है। इसीलिए तो अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अब ये देखिए, यहाँ पे देखिए, ये है मातृ कोशिका, यहाँ पे अर्धसूत्री विभाजन एक, क्योंकि दो बार विभाजन होता है, मैंने आपको बताया था। तो ये जो है देखिए अर्धसूत्री विभाजन जो है मातृ कोशिकाओं की आधी जो है संरचना रह जाती है। अच्छा, ये तो हुआ चैप्टर समाप्त। अब आइए देखें हमने क्या-क्या सीखा, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर दूं। हाँ, तो कोशिका जीवन की मूलभूत संरचनात्मक इकाई है। दूसरी चीज हमने क्या सीखी, कोशिका के चारों ओर प्लाज्मा झिल्ली होती है। ये झिल्लियां जो होती है लिपिड और प्रोटीन की बनी होती हैं। अगला हमने क्या सीखा, कोशिका झिल्ली जो होती है कोशिका का सक्रिय भाग है और यह जो है पदार्थों की गति को कोशिका के भीतर और बाहरी वातावरण से नियमित करती है। अगली चीज हमने क्या देखी, पादप कोशिका में कोशिका झिल्ली के चारों ओर एक कोशिका भित्ति होती है और कोशिका भित्ति जो होती है ना किसकी बनी होती है, सेल्यूलोज की। कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, सेल्यूलोज की।
अगली चीज, पादप की कोशिकाओं में स्थित कोशिका भित्ति जो होती है फंजाई और बैक्टीरिया को अल्प परासरण दाबी घोल यानी कि माध्यम के बिना जो है फटे जीवित रहने देती है। अगली चीज़ ये देखी हमने कि यूकैरियोट में केंद्रक जो होता है दोहरी झिल्ली द्वारा कोशिका द्रव्य से अलग होता है और यह कोशिका की जीवन प्रक्रियाओं को क्या करता है, निर्देशित करता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अंतःकोशिकीय परिवहन और उत्पादक जो है सतह के रूप में कार्य करता है। गोल्जी बॉडी क्या करता है, झिल्ली युक्त पुटिकाओं का ये स्तंभ है और यह जो है कोशिका में बने पदार्थों का संचयन, रूपांतरण और पैकेजिंग करता है। आगे देखेंगे, अधिकांश पादप कोशिकाओं में झिल्ली युक्त अंगक जैसे plastid होते हैं। दो प्रकार के होते हैं, एक होता है क्रोमोप्लास्ट, एक होता है ल्यूकोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट जिसमें जो है क्लोरोफिल होता है उसे क्लोरोप्लास्ट कहते हैं और ये क्या करते हैं, ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं। ल्यूकोप्लास्ट का प्राथमिक कार्य क्या है, संचय करना। अधिकांश परिपक्व पादप कोशिकाओं में एक बड़ी केंद्रीय रसधानी होती है और यह जो है कोशिका को, कोशिका की स्फीति को बनाए रखती है और अपशिष्ट पदार्थों सहित महत्वपूर्ण पदार्थों का संचय भी करती है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में भी कोई भी झिल्ली युक्त अंगक नहीं होता और उनके जो है क्रोमोसोम के स्थान पर न्यूक्लिक अम्ल होता है। क्या होता है, क्रोमोसोम के स्थान पर न्यूक्लिक अम्ल होता है और उनमें केवल छोटे राइबोसोम अंगक के रूप में होते हैं। अगला चीज हमने ये देखा कि जीवधारियों में जो है कायिक वृद्धि हेतु कोशिकाएं विभाजित होती हैं। अच्छा, ये तो हुई हमने क्या क्या देखा। अब आइए अपने आप को टेस्ट करते हैं कि जो भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं क्या हमें आ रहे हैं, क्या हम अच्छे से स्टडी किए हैं। तो चलिए अब क्वेश्चन लगाते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, पादप कोशिका और जंतु कोशिका में तुलना करो। तो हम जो है इधर पादप देख लेते हैं और इधर जंतु कोशिका देख लेते हैं। ठीक है, पादप कोशिका में सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये जो है जंतु कोशिका से बड़े आकार के होते हैं, लेकिन जंतु कोशिका जो है ये प्रायः छोटे आकार के होते हैं। पादप कोशिका में कोशिका भित्ति होती है, जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं होती। ठीक है, पादप कोशिका में क्या होता है, हरित लवक उपस्थित होता है, जंतु कोशिका में नहीं होता। plastid किस में उपस्थित रहेगा, पादप कोशिका में, जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता। सेंट्रोसोम और जो है तारक केंद्र सेंट्रियोल्स जो होते हैं पादप कोशिका में अनुपस्थित होते हैं और सेंट्रोसोम और तारक केंद्र जो है जंतु कोशिका में उपस्थित होते हैं। ठीक है, पादप कोशिका में केंद्रक जो है होता है ना कोशिका भित्ति के बगल में होता है। ठीक है, और जंतु कोशिका में केंद्रक बिल्कुल मध्य में होते हैं। ठीक है, रसधानी vacuoles, रसधानियाँ, मैंने आपको शायद गलती से सेंट्रियोल बोल दिया था, वो है vacuole. ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो इसमें जो है vacuoles बहुत बड़ा होता है, किसमें, पादप कोशिका में, और जो है जंतु कोशिका में vacuoles जो होता है वो छोटा होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल्स में जो है अंतर बताइए। हम अंतर देख भी चुके हैं लेकिन हम एक बार फिर से देख लेते हैं।
प्रोकैरियोटिक सेल का जो आकार होता है वो छोटा होता है, कितने से कितने तक? एक से दस मिली माइक्रोन तक। और यूकैरियोटिक सेल का आकार बड़ा होता है। ट्रू न्यूक्लियस पाया जाता है यूकैरियोटिक में, प्रोकैरियोटिक में ट्रू न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। इसमें जो होता है प्रोकैरियोट में इसमें एक क्रोमोसोम होता है, यूकैरियोट में एक से अधिक क्रोमोसोम होते हैं, ठीक है। इसमें जो प्रोकैरियोटिक सेल है इसमें कोशिका विभाजन विखंडन या फिर जो है मुकुलन द्वारा होता है। यूकैरियोटिक सेल में विभाजन जो होता है वो समसूत्री सॉरी समसूत्री और जो है अर्धसूत्री विभाजन द्वारा होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यदि प्लाज्मा झिल्ली फट जाए और टूट जाए तो क्या होगा? देखिए अगर प्लाज्मा झिल्ली फट जाए या टूट जाए ना तो कोशिकांग लाइसोसोम फट जाएंगे और लाइसोसोम अपनी ही कोशिकाएं पाचित कर लेंगे और इस स्थिति में ना कोशिका जीवित नहीं रह पाएगी, क्योंकि पदार्थ जो है अंदर बाहर आसानी से आ सकेंगे, ठीक है। और कोशिका के रासायनिक पदार्थों के संगठन जो होते हैं वो सुचारू रूप से नहीं रह पाते। अगला क्वेश्चन है, यदि गाल्जी उपकरण न हो तो कोशिका का जीवन में जो है कोशिका के जीवन में क्या इफेक्ट पड़ेगा? बहुत इफेक्ट पड़ेगा। सबसे पहले इफेक्ट के मैं अगर आपको बात बताऊं तो यदि कोशिका में गोल्जी उपकरण नहीं रहेगा तो लाइसोसोम बनना ही बंद हो जाएगा। भाई किसकी वजह से बन रहा है? गोल्जी उपकरण की वजह से तो बन रहा है। जब वो नहीं रहेगा तो लाइसोसोम भी बंद हो जाएंगे बनना, और कोशिका के अपशिष्ट निपटान कहाँ से हो पाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज, गाल्जी उपकरण के बिना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो संश्लेषित पदार्थ होते हैं कोशिका के अंदर और बाहर विभिन्न क्षेत्रों में नहीं आ पाएंगे। क्यों? क्योंकि गाल्जी उपकरण में ये पदार्थ पैक किए जाते हैं ना और भेजे जाते हैं, ये चीज। तीसरी चीज, गाल्जी उपकरण के बिना ना पदार्थों के स्टोरेज, उनके मॉडिफिकेशन यानी कि रूपांतरण और उनकी पैकेजिंग नहीं हो पाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कोशिका का कौन सा अंगक बिजली घर है और क्यों? जैसा कि हमने अभी देखा है कि MITOCHONDRIA को power house of the cell कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जीवन के लिए आवश्यक विभिन्न रासायनिक क्रियाओं को करने के लिए MITOCHONDRIA जो है ना एटीपी के रूप में ऊर्जा प्रदान करती है। एटीपी जो है वो कोशिका की क्या है? ऊर्जा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कोशिका झिल्ली को बनाने वाले लिपिड और प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है? तो लिपिड का संश्लेषण होता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में और प्रोटीन का संश्लेषण होता है क्योंकि प्रो, क्योंकि राइबोसोम कहाँ होता है? खुरदुरी जो है अंतर्द्रव्यी जालिका में, यानी कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। तो प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होगा? जहाँ राइबोसोम वहीं प्रोटीन का संश्लेषण। और कहाँ है राइबोसोम? वो है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। तो सीधे सीधे जवाब मिल गया आपको, है ना।
अगला क्वेश्चन है, अमीबा अपना भोजन कैसे प्राप्त करता है? देखिए, अमीबा जो है ना, अपना भोजन एंडोसाइटोटिस साइटोसिस सॉरी एंडोसाइटोटिस बोल दिया था, एंडोसाइटोसिस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करते हैं। अमीबा की प्लाज्मा झिल्ली जो होती है ना, या फिर कह लीजिए कोशिका झिल्ली, क्या होती है? लचीली होती है। क्या होती है? लचीली होती है। और इसी की सहायता से ना ये जो है भोजन के कणों को ग्रहण कर लेता है, और जब भोज्य पदार्थ उसके संपर्क में आता है ना, तो उसे चारों ओर अपने कूटपाद, ठीक है, में क्या कर लेता है? घेर लेता है। और यह जो है एक प्याली नुमा रचना है, जिसे जो है फूड vacuole कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, परासरण क्या है? क्या है भाई परासरण? परासरण जो है विसरण की एक विशिष्ट विधि है, जिसमें जो है जल के अणु जो होते हैं पारगम्य झिल्ली यानी कि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन द्वारा उच्च जल सांद्रता द्वारा निम्न जल सांद्रता की ओर जाते हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब हमें जो है ये प्रयोग पर आधारित क्वेश्चन लगाना है। क्या करना है? छिले हुए आधे आधे आलू जो है चार टुकड़ों में लो और इन चारों को खोखला करो, जिससे कि आलू जो है कप के शेप में बन जाए। और इस कप को जो है उबले आलू में बनाना और आलू के प्रत्येक कप को जो है जल वाले बर्तन में रखो। अब जो है क्या क्या करो, देखिए पहले बर्तन को जो है क्या कर रखते हैं, कप ए को खाली रखो, कप बी में जो है एक चम्मच से चीनी डालो। क्या करो, चीनी डालो, और सब में आलू है, ठीक है, कटोरी शेप में आलू है। तीसरे कप में क्या करो, सी कप में जो है नमक डालो, इसमें भी आलू है, इसमें मैंने नमक डाला। चौथे कप में क्या करना है, चौथे कप में जो है उबलते हुए आलू में, ये उबलता हुआ आलू है, इसमें जो है चीनी डालना है, ठीक है। अब देखिए, अब क्वेश्चन क्या रेज हो रहा है, आलू के इन चारों कपों को दो घंटे तक रखने के पश्चात उनका अवलोकन करो और निम्न प्रश्नों का उत्तर दो। पहला है, बी और सी के खाली भाग में जल क्यों एकत्रित हो गया? ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये ए है। बी और सी में ये पूछ रहा है खाली भाग में जल क्यों एकत्र हो गया। देखिए इसलिए एकत्र हो गया है ना क्योंकि कच्चे आलू से बने जो है दोनों कप पारगम्य झिल्ली का कार्य करते हैं और जल जो है परासरण विधि द्वारा खोखले आलू के भीतर चला जाता है और ये जो है अल्प परासरण दाबी विलयन है, ठीक है। और आलू के कपों के अंदर जो है जल की मात्रा उससे बाहर और आने वाले जल की मात्रा अधिक होगी, तो कुछ समय बाद जो है इसमें चीनी और नमक डाला जाता है तो पुनः जो है जल आलू के कप में के भीतर चला जाता है और ये एक्सोऑस्मोसिस है। दूसरा क्वेश्चन है, ए आलू इस प्रयोग के लिए क्यों महत्वपूर्ण है?
देखिए, आलू जो है ए, आ, ए आलू जो है, ए आलू ए नियंत्रण का कार्य करता है, यानी कि ये एक मानक स्थिति है जिससे जो है बी सी डी की तुलना की जाती है और ये इंगित होता है कि आलू जो है कप में जल की गति केवल अंदर से जो है खाली होने पर नहीं हो सकती। अगला क्वेश्चन रेज हो रहा है, ए और डी आलू के खाली भाग में जल एकत्र क्यों नहीं हुआ, इसका वर्णन करो। भाई आलू जो है, आलू कप ए में एक जल एकत्रित नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि आलू के अंदर जो है जल की सांद्रता में कोई अंतर नहीं था और समपरासरण की स्थिति, और परासरण के लिए तो सांद्रता में अंतर होना आवश्यक होता है ना, इसलिए। तो अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, कायिक वृद्धि और मरम्मत हेतु किस प्रकार के कोशिका विभाजन की आवश्यकता होती है, इसका औचित्य बताएं। देखिए दो टाइप, दो टाइप के जो है, दो वे हैं सेल डिवीजन के, एक होता है माइटोसिस और एक होता है मियोसिस। ठीक है, ये दोनों प्रकार के जो है सेल डिवीजन की आवश्यकता होती है। तो देखिए मियोसिस माइटोसिस में क्या होता है कि शरीर के हर अंग जो होते हैं अति सूक्ष्म कोशिकाओं से बने होते हैं, यानी कि जो है शरीर के प्रत्येक अंगों का संरचना करता है कोशिका, ठीक है, और एक अंग का विशेष रूप से कार्य करता है, जैसे श्वसन, पाचन, ठीक है। तो अंगों के बिना शरीर का कोई भी क्रिया संपन्न नहीं होगा और कोशिकाओं के बिना अंग संरचना नहीं हो सकती, और इसलिए ना कोशिका का जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक जो है इकाई कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, युग्मकों के बनने के लिए किस प्रकार का कोशिका विभाजन होता है और इस विभाजन का महत्व समझाइए। देखिए आप सभी को पता है कि रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में कोशिका की खोज की, सूक्ष्मदर्शी यंत्र के माध्यम से देखा। तो कोशिका जैविक तंत्र में सभी जैविक क्रिया जैसे पाचन, जो है श्वसन, पोषण, ये सब संपन्न करने की इकाई है। और किसी कोशिका का संगठन जो है ना किसी भौतिक या फिर रासायनिक प्रभाव के कारण नष्ट हो जाता है, तो जो है उस कोशिका द्वारा संपन्न की गई ना विभिन्न कार्य रुक जाता है और कोशिका जो होती है मृत कहा जाता है, ठीक है इसे। और लाइसोसोम नाम के एक विशेष अंग है जो मृत कोशिकाओं को नष्ट कर देता है, ये चीज़ ध्यान रखिए। तो इसलिए जो है विभाजन होना अति आवश्यक है। तो यही समाप्त हो रहा है ये चैप्टर। कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं गाइस। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और गाइस आप वीडियो नहीं शेयर कर रहे हो, मैं सभी वीडियो में आपसे सिर्फ और सिर्फ एक ही फरियाद करती हूँ कि वीडियो को शेयर करिए, शेयर करिए, शेयर करिए। अब बस मेरा मनोबल टूटता जा रहा है क्योंकि आप लोग शेयर कर नहीं कर रहे हो, व्यूज़ आ नहीं रहे हैं। और देखिए क्या होता है ना कि हम क्लास में भी जब हमारे पास स्टूडेंट की स्ट्रेंथ जो होती है बहुत ज़्यादा होती है तो हमें पढ़ाने में उतना ही ज़्यादा मज़ा आता है। कम स्टूडेंट रहते हैं तो पढ़ाने में मज़ा नहीं आता। वही चीज़ अब मेरे साथ हो रही है। शायद मैं कुछ दिन बाद अपना चैनल भी बंद कर दूँगी इसी वजह से, अगर जो है आप लोग शेयर नहीं करोगे तो, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ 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 आप लोग हेल्प करो मेरी, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाने में मेरी मदद करो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ठीक है। Thank you very much.